इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना।
सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं मैथिलीशरण गुप्त द्वारा रचित यशोधरा खंडकाव्य की कुछ कविताओं की पंक्तियाँ लेकर के आप सबके सम्मुख प्रस्तुत हूँ। इससे पहले मैथिलीशरण गुप्त द्वारा रचित साकेत महाकाव्य के कुछ छंद व्याख्या की दृष्टि से आपके सम्मुख प्रस्तुत किए थे, जिनमें लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला की मनोदशाओं का चित्रण कवि ने किया था और आज का जो ये खंड काव्य यशोधरा लिया है, इसमें सिद्धार्थ की पत्नी यानी गौतम की पत्नी यशोधरा की मनोभाव का चित्रण कवि ने किया है। कपिल वस्तु से सिद्धार्थ जब तपस्या के लिए बिना बताए चुपचाप घर से निष्क्रमण कर जाते हैं और जब सुबह यशोधरा को पता चलता है कि उसके पति उन्हें उसे बिना बताए ही तपस्या के लिए या सिद्धि प्राप्त करने के लिए चुपचाप चले गए हैं तो उसे बड़ा दुख होता है और वो सोचती है, क्या ऐसा करना उनका ठीक है? क्या उन्होंने मुझ पर विश्वास नहीं किया? अगर वो मुझसे बता कर जाते तो क्या मैं उनको रोक लेती? उनका इस तरह का चुपचाप चले जाना है जो व्यवहार है वो उचित नहीं है। उन्होंने, सिद्धार्थ ने अपनी पत्नी का पूरा सम्मान किया, फिर भी वो इस तरह से छोड़कर चले गए। ये बात यशोधरा को पूरी तरह अच्छी नहीं लगी और इसी प्रसंग में यशोधरा अपनी सखी से कहती है कि सखी वे मुझसे कह कर जाते, कह तो क्या मुझको वे अपनी पथ बाधा ही पाते? मुझको बहुत उन्होंने माना, फिर भी क्या पूरा पहचाना? मैंने मुख्य उसी को जाना, जो वे मन में लाते, सखी वे मुझसे कह कर जाते। प्रसंग कुछ इस प्रकार है कि ये कविता की जो पंक्तियाँ हैं, यशोधरा काव्य से संकलित हैं।
और इन पंक्तियों में उस समय का चित्रण कवि ने किया है, जब सिद्धार्थ सिद्धि प्राप्त करने के लिए अपने पुत्र राहुल और पत्नी यशोधरा को चुपचाप छोड़ कर के लिए निष्क्रमण कर जाते हैं। और जब यशोधरा को इस बात का पता चलता है तो उसे बहुत वेदना की अनुभूति होती है। वो दुखी होकर के अपने मनोभाव व्यक्त करती है और कहती है, हे सखी, अगर मुझसे वो कहकर जाते तो बहुत अच्छा होता। इसी प्रसंग में यशोधरा अपने सखी से कहती है, हे सखी, यदि वे मुझकर बता, मुझे बता कर जाते तो कितना अच्छा होता। मेरे मन को बहुत अधिक सुख की अनुभूति होती। शायद उन्होंने ये सोचा कि यदि वो मुझको बता कर जाएँगे तो शायद मैं उनका रास्ता रोक लूँगी, उनके रास्ते में बाधा बन जाऊँगी, उनको सिद्धि प्राप्त करने के लिए जाने नहीं दूँगी। परंतु हे सखी, उनका इस प्रकार का सोचना पूरी तरह गलत है। मैं उनके रास्ते की रुकावट नहीं बनती, मैं उनको सहर्ष जाने देती। इसलिए आगे कहती है, उन्होंने मेरा पूरा सम्मान किया और मैंने भी उनको हमेशा बढ़ कर के माना है। उन्होंने जो भी उनके मन में आया, जो भी उनको उचित लगा, मैंने उसको सहर्ष स्वीकार किया है। उनके काम में कभी किसी प्रकार की रुकावट और या अड़चन नहीं डाली है। फिर भी लगता है उन्होंने मेरे को ठीक से नहीं पहचाना। उन्होंने मुझ, मुझे पहचानने में भूल कर दी है, क्योंकि यदि यदि मुझे वो ठीक से पहचान जाते तो शायद आज ये स्थिति न होती। वे मुझसे बिना बताए चुपचाप इस तरह से निष्क्रमण नहीं करते। यदि वे मुझे पूरा पहचानते तो वो मुझे बताते और उनको मैं सहर्ष सिद्धि प्राप्त करने के लिए भेज देती। इसलिए सखी, मुझे दुख इसी बात का है कि वो बिना बताए चुपचाप यहाँ से चले गए। यही बात सोच कर के मेरे मन में पीड़ा जो है वो बढ़ती जा रही है। इस तरह से यशोधरा अपने मन की पीड़ाओं की अनुभूति की अपनी मार्मिक व्यंजना सखी के समक्ष प्रस्तुत करती है कि सिद्धार्थ का इस तरह से चले जाना उसे अच्छा नहीं लगा है। भाषा सौंदर्य की दृष्टि से देखें तो इन पंक्तियों में यशोधरा के पति परायण व आदर्श चरित्र का उद्घाटन हुआ है, जो अपने पति की हर बात में अपनी सहमति व्यक्त करती हैं। बस उसको एक ही बात खराब लगी है कि वो बिना बताए उसे चले गए। इस, इन पंक्तियों में तत्सम शब्दों का प्रयोग प्रयोग अधिक हुआ है और इन पंक्तियों में गीतात्मकता का गुण विद्यमान है और कवि की सशक्त भाव व्यक्ति इस गीत को और अधिक सुंदर और मज़बूत बनाने में सक्षम है।
आगे क्या कह रहे हैं पंक्ति में देखिए। स्वयं सुसज्जित करके क्षण में प्रियतम को प्राणों के पण में हम ही भेज देती हैं रण में। छात्र धर्म के नाते सखी वे मुझसे कहकर जाते। हुआ न यह भी भाग्य अभागा, किस पर विफल गर्व अब जागा। जिसने अपनाया था त्यागा, रहे स्मरण ही आते। सखी वे मुझसे कह कर जाते। कविताओं का, इन पंक्तियों का प्रसंग वही है। यशोधरा खंड काव्य से लिया गया है और विरह गीत है। इसमें गुप्त जी ने भारतीय नारी के आदर्श रूप का चित्रण किया है। यशोधरा अपने पति के चुपचाप निष्क्रमण किए जाने, कर जाने पर अति दुखी होकर अपनी सखी से कहती है, हे सखी, हम भारतीय नारियाँ अपने ही हाथों से सहर्ष अपने पति को सब तरह से सुसज्जित करके और अपने सच्चे दिल से युद्ध के मैदान में तिलक करके लड़ने के लिए हम भेज देती हैं। हम क्षत्राणियों का यही उत्तरदायित्व होता है कि उनका पति जो है युद्ध के मैदान में से विजय प्राप्त करके लौट करके आए। वे कभी अपने पति के जाने पर शोक नहीं मनाती हैं, उनके सामने आँसू नहीं गिराती हैं। मैं भी क्षत्राणी हूँ, मेरे भी मन में यही था, ये आता है कि मैं भी मेरे पति को सिद्धि प्राप्त करने के लिए क्षत्राणी होने के नाते उनको सहर्ष तिलक लगा करके विदा करती, पर सखी ये सौभाग्य मुझे नहीं मिला, मुझे इसी बात का दुख है। इसलिए अब मैं किस प्रकार का गर्व करूँ? मेरे पति सिद्धि प्राप्त करने के लिए गए हैं। लोग यहाँ के कपिल वस्तु के लोग बड़े गर्व कर रहे हैं कि उनका राजकुमार सिद्धि प्राप्त करने गया है, पर तुम बताओ सखी, मैं भला किस प्रकार गर्व करूँ? यदि वो मुझे बता कर जाते तो आज मुझे बहुत सुख की अनुभूति होती। मैं भी अन्य लोगों की तरह उनकी सिद्धि पर गर्व करती, पर आज बड़े दुख की बात है कि जिसने मुझे सहर्ष प्रेम के साथ में अपनाया था, वो आज इस तरह से बिना बताए चुपचाप मुंह मोड़ करके और मुझे सोई हुई अकेले में छोड़कर इस तरह से चुपचाप चले गए। ये उनका व्यवहार कदापि ठीक नहीं है सखी। वे चले गए हैं, उनकी मधुर स्मृतियाँ ही अब मुझे याद आती हैं बार बार, पर मैं क्या करूँ सखी? यदि वे मुझसे कह करके जाते तो मुझे बहुत सुख की अनुभूति होती, मुझे अच्छा लगता। इसी यही कारण है कि मेरी जो वेदना अनुभूति है वो कम नहीं हो रही है और बढ़ती जा रही है। इस पद में भारतीय नारी के उत्कर्ष और त्यागपूर्ण चरित्र का चित्रण किया गया है और इस पद में अनुप्रास, पर्यायोक्ति तथा काव्यलिंग अलंकार का प्रयोग हुआ है। पद की गेयता एवं पदमैत्री भावों के अनुरूप है और भाषा तत्समयी है। तीसरा छंद देखिए, कवि क्या कहते हैं? नैन उन्हें है निष्ठुर कहते, नैन उन्हें है निष्ठुर कहते, पर इनसे जो आँसू बहते, सहृदय वे कैसे सहते, गए तरस ही खाते, सखी वे मुझसे कह कर जाते। यशोधरा काव्य से ये गीत संकलित है और इनमें यशोधरा की मार्मिक मार्मिक व्यथा का चित्रण कवि ने किया है। पति सिद्धार्थ के निष्क्रमण के बाद यशोधरा को बहुत वेदना होती है कि वे चुपचाप चले गए हैं। यदि उनको बताकर जाते तो उनको बहुत कुछ सुख की अनुभूति होती। इसी प्रसंग में यशोधरा अपनी सखी से कहती है, हे सखी, मेरे प्रियतम यद्यपि मुझे विदा लिए बिना ही चुपचाप चले गए हैं, इसलिए आज मेरे जो व्याकुल नेत्र हैं उन्हें कठोर हृदय और निष्ठुर कहते हैं। तथापि यदि वे मुझसे पूछकर या मिलकर जाते तो विदा की वेला में मेरे वे इन आंसुओं को देखते तो वे कैसे मेरी वेदना को सह पाते। यशोधरा अपनी सखी से कहती है कि मेरे जो आँखें हैं उनको निष्ठुर कहती हैं क्योंकि वो बिना बताए चले गए हैं। पर ये सखी शायद वो मुझे बिना बताए इसलिए चले गए हैं क्योंकि विदा की के समय अगर मेरी आँखों में आँसू आ जाते तो वो उन आंसुओं को सहन नहीं कर पाते, क्योंकि वे बहुत ही सहृदय हैं, वे किसी का जरा सा भी दुख देख नहीं पाते हैं। शायद यही सोच कर के कि वो कि मेरी आँखों के आँसू कैसे देख पाएँगे, वो मुझे बिना बताए ही चले गए। शायद यही सोच कर कि उन्होंने मुझ पर तरस खाया है, मुझ पर दया दिखाई है, क्योंकि वे बहुत दयालु हैं, किसी की पीड़ा सहन नहीं कर पाते हैं। पर बड़े दुख की बात है, अगर वे कहकर चले जाते तो कितना अच्छा होता, अब बहुत अच्छा होता। कहने का भाव यह है कि यशोधरा स्वयं ही अपने आप को संतुष्ट कर रही है कि वो मुझे शायद इसलिए नहीं बता कर गए कि क्योंकि वे बहुत दयालु हैं, वे बड़े सहृदय हैं, उनकी वो किसी के आँसू देख नहीं सकते हैं। अगर अनायास से मेरे आँखों में एक दो बूंद, मेरे आँखों में एक दो बूंद आँसू की आ जाती है तो शायद वो वो आँसू देख करके सहन नहीं कर पाते और हो सकता है वो निष्क्रमण नहीं कर पाते। तो यही कारण है कि उन्होंने मुझे बिना बता कर के जाना उचित समझा। पर मेरा मन तो आज भी यही कहता है कि सखी, यदि मुझे बता कर जाते तो आज मैं बहुत गौरवान्वित होती, बहुत सुखद अनुभव मुझे मिलता। पर दुख की बात तो यही है कि वे वे मुझे बिना बताए चले गए। इस पद में काव्य सौंदर्य की दृष्टि से, भाषा शैली के हिसाब से देखें तो पहली बात यह है कि सिद्धार्थ को दयालु स्वभाव बता करके ये व्यंजित किया है कि यशोधरा ने जाने, यशोधरा को कहकर जाने में उनको ये संकोच था क्योंकि विदाई के दृश्य उनसे देखा नहीं जा सकता था। शायद यही सोच करके उन्होंने यशोधरा को बताना उचित नहीं समझा है। और इन पंक्तियों में काव्यलिंग एवं आक्षेप अलंकार का प्रयोग हुआ है और पद की गेयता एवं भाषा अभिव्यक्ति प्रशंसनीय है। और भाषा शैली में एक अन्य बात यही है कि ये तत्समय भाषा शैली का प्रयोग कवि ने इन पद छंदों में किया है। अगली छंद देखिए क्या कहते हैं कवि। जाए सिद्धि पावे वे सुख से, दुखी न हो इस जन के दुख से, उपालंभ में तू किस मुख से, आज अधिक वे भाते, सखी वे मुझसे कह कर जाते, गए लौट भी आवेंगे, कुछ अपूर्व अनुभव लाएँगे, रोते प्राण उन्हें पावेंगे। गए लौट भी आवेंगे, कुछ अपूर्व अनुभव लावेंगे, रोते प्राण उन्हें पावेंगे, पर क्या गाते गाते सखी वे मुझसे कह कर जाते। प्रसंग वही है कि सिद्धार्थ के निष्क्रमण के उपरांत विरह व्यथा से पीड़ित यशोधरा के मनोभाव का मार्मिक चित्रण कवि ने इन छंदों में किया है। यशोधरा को इस बात का बड़ा दुख है कि वे बिना बताए चले गए, उन्होंने उस पर विश्वास नहीं किया। अगर वो बता कर जाते तो आज उसके मन में इतनी पीड़ा नहीं होती। इसी प्रसंग में यशोधरा वेदना के साथ कहती है, हे सखी, भले ही प्रियतम चुपचाप चले गए हों और उनको सरलता से सिद्धि प्राप्त हो जाए, परंतु मेरे लिए जरा भी दुखी न हो और मेरी व्यथाओं से जरा भी विचलित न हो। भाव यह है कि मैं चाहती हूँ कि वे सिद्धि में सफलता पाएँ, उन्हें मेरी तरफ़ से किसी प्रकार की का कष्ट न हो, मेरी याद के कारण वे दुखी न हो। वो भले ही वो मुझे बिना बताए चले गए हों, पर मैं उनको उल्हाना किस मुँह से दूँ।
क्योंकि आज भी वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, मौज मुझे बहुत भले लगते हैं, इसलिए मैं उनकी सिद्धि की सफलता की कामना करती हूँ और ये कामना करती हूँ कि मेरी याद, मेरी स्मृति उनकी सिद्धि में बाधा न बने। पर आज इसलिए आज इस रूप में ही सही, भले वो मुझे बिना बताए चले गए हों, पर सखी अगर मुझे बता कर जाते तो शायद मेरे मन को और अधिक सुखद अनुभूति होती। पर काश वे ऐसा कर पाते। यह आगे सखी, आगे अपनी सखी से कहती है, मैं जानती हूँ कि वो गए हैं तो एक दिन उनको सफलता भी मिलेगी और वे वापस लौट करके भी आएँगे और अपने साथ में ऐसा अपूर्व अद्भुत केवल ज्ञान लाएँगे जो कि सारे संसार में बड़ा ही अद्भुत होगा, जो सारे संसार के लोग जिसे पाकर के बड़ा ही खुश, खुशी, बड़ी ही खुशी और सुख की अनुभूति करेंगे। सब लोग उसे खुशी के साथ में उनका स्वागत करेंगे। पर मैं सोचती हूँ सखी, मैं उनका स्वागत किस प्रकार करूँगी? रोते प्राण उन्हें पावेंगे, क्या मैं रोते हुए उनका स्वागत कर पाऊँगी? सब लोग उनका गा गा करके ढोल नगाड़ा के साथ में स्वागत करेंगे, क्या मैं उस तरह से खुशी के साथ में हँसते हँसते उनका स्वागत कर पाऊँगी? हे सखी, मुझे तो आज दुख इसी बात का है कि वे मुझे बिना बताए चले गए और मुझे इस योग्य भी नहीं समझा कि वे मुझे कह कर जा सकें। सखी, मुझे आज पीड़ा इसी बात की है कि मुझे वे कह कर नहीं गए। इस तरह से इन पंक्तियों में भाषा सौंदर्य की दृष्टि से देखें, परित्यक्ता नारी की व्यवस्था एवं पुरुष की स्वार्थपरता के साथ भारतीय नारी के गौरव का सुंदर चित्रण कवि ने किया है और इन पंक्तियों में अनुप्रास, विप्सा एवं पर्यायोक्ति अलंकारों का उपयोग हुआ है और गेयता, पदमैत्री एवं भावाभिव्यक्ति प्रशस्य है और इन पंक्तियों में तत्समयी भाषा शैली का प्रयोग विशेष द्रष्टव्य है। इस प्रकार ये कविता पूरी हुई और मैथिलीशरण गुप्त के इन छंदों में आपको पता चला होगा कि मैथिलीशरण गुप्त ने नारी के मनोभावों को चित्रण करने में अपने काव्य में विशेष ध्यान दिया है और नारी के प्रति वे कितने सहृदयी हैं और कितने नारी के अधिकारों को और नारी की वेदना को लेकर के कवि कितने सजग और सशक्त उनकी भावाभिव्यक्ति है। और इसी के साथ में आज का ये प्रसंग यहीं समाप्त करता हूँ। शेष अगले वीडियो में आगे के छंद या कविताएँ लेकर के प्रस्तुत होऊँगा। और इसी के साथ में आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।